अच्छ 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 पिश्ट आज की जो अमारे रेसीपीए बड़ा ही लिल्डी सा रेसीपी आज हम बनाएंगे मारवल केप वह भी गेऊंपर आकशी यह बच्छों के लिए एक बड़ा ही अच्छा सबस्क्राइब से हम स्कूल टिफिल में हिसको ब़़ते दे सकते हैं तो इसको हम ओबन में बेख नहीं करेंगे, आज हम ग्यास में इसको बेख करेंगे, तो चले रेज़पी देख लेगे 4 कप गेउ का आठा मेंने लियाए, इसमें करेवां 1.5 किलो का केक बन जाएगा इसमें हम आठ करेंगे, एक कप सुगर, एक कप गी, बटर के बदले, इसमें मैं गी यूज करूंगी 2 टेवलिस्पन मिल्क पाउडर ब्यानिला एसेंस 4-5 बूंदे, आप कोई भी फ्लेवर का आएसेंस आपकी पसंद के हिसाब से आठ कर सकते हो थोड़ा सा मिक्स करके, थोड़ा थोड़ा करके गुनगुना दूद डालके बैटर त्यार करेंगे पहले हम सारी की सारी इंगेटिंस को अच्छे से इकठा कर लेंगे फिर थोड़ा थोड़ा करके दूद डालके बैटर त्यार करेंगे एक साथ सारी की सारी दूद को हमको नहीं डालना है नहीं तो फिर आटे में गुटले आ सकता है अगर बैटर में गुटले आ गया तो आच्छे से नहीं खुलेगा और फिर केक भी आच्छा नहीं बनेगा तो अभी सारी सारी इंग्रेंट्स को मैंने इकठा कर लिया है दो से तीन मिनिट तक इसको हम बीट करेंगे आप चाहे तो बीट करने के लिए हैंड मिक्सी भी यूज कर सकते हो अभी हम बैटर को कवर करके 15 से 20 मिनिट तक रखेंगे ताकि उसमें सक्कर जो है अच्छे से मिक्स हो जाए एक बडा सा पतिला मेंने लिया आए इसमें हम केक को बेक करेंगे तो जो बड़ा बला नमक आता है एक किलो नमक मैं उसकी अंदर डालूंगी गयास में बेक करने के लिए हमेशा हम आलूमिनियम का पैन चाहिए और ओभी ठीक वाला नमक को प्यान के अंदर फेला देंगे अभी उसके उपर एक स्टांड को रखेंगे ये नर्माल घर में जो बर्तन वगरा रखेंगे के लिए जो हम यूज करते हैं उस टाइप का स्टांड है अभी हम प्यान को कवर कर देंगे और श्लो फ्लेम में इसको प्रीहिट होने देंगे 15 से 20 मिनिट तक 15 मिनिट हो चुका है बैटर भी आच्छे से सेट हो चुका है तो अभी हम इसमें आड करेंगे बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डिटेल इंगेडियंट्स के लिए आप डेस्क्रिप्शन बक्स चेक किजिए उदर सारी की सारी इंगेडियंट्स लिखा हो आए और आप प्रेसीबी के लिए मेरे वेबसाइट फूर्स्पिसिसभाई जोती.com भी सार्च कर सकते हैं एक दो मिनित के लिए फिर से एक बार बीट कर लेंगे बैटर अभी एकदम से फलपी हो चुका है हमको मार्बल केक बनाना है तो दो टाइप के बैटर हम तेयर करेंगे आधा बैटर को और एक जगए में हम निकल देंगी और चौकलेट बैटर के लिए हम 2 टेबल स्पून आड़ करेंगे कोको पाउडर और थोड़ा सा चौको चीप्स अच्छे से मिक्स कर देंगे अभी दोनों बैटर तैयर हो चुका है हम थोड़ा सा स्प्रिंकल सा भी आड़ करेंगे फाइट बैटर में जो की बैनिला फ्लेवर्ड बैटर है उसमें थोड़ा सा स्प्रिंकल सा भी आड़ करेंगे ताकि हो थोड़ा सा कलरफुल दिखे मिक्स कर देंगे ये एक आलूमिनियम प्यान है इसमें हम बेक करेंगे थोड़ा सा गी लेके पहले पैन को ग्रीज कर लेते हैं तो पहले हम चकलेट बैटर का आधा आड़ करेंगे मारवल केक के लिए हम ऐसे भी मिक्स करके पैन के अंदर कोई भी साइड में थोड़ा थोड़ा करके दोनों टाइप का चौकलेट और बैणिला फ्लेवर का जो बैटर है आड़ कर सकते लेकिन मैं थोड़ा लेयर में दे रहे हूं और बेक होने के बाद ये लेयर में नहीं रहता है मिक्स हो जाता है हिला देंगे थोड़ा सा पैन को और अभी बीच में आड़ करेंगे बैनिला फ्लेवर बैटर इसको भी थोड़ा सा स्पून में फेला देंगे जैसे की चॉकलेट बैटर के उपर आच्छे से एक कोटिंग आ जाए बैनिला फ्लेवर बैटर का पैन को थोड़ा सा हिला देंगे अभी सबसे उपर आड करेंगे चॉकलेट बैटर को चॉकलेट बैटर को मैंने आड कर लिया है उपर से थोड़ा सा चकोचिप्स डाल देंगे 20 मिनिट हो चुका है नमक गरम हो चुका है तो अभी इसके अंदर हम बेकिंग पैन को रखेंगे ये बेक होने के लिए एक गंटा से देड़ गंटा तक लगता है बहुत टाइम लगता है तो स्लो मिडियूम फ्लेम करके इसको हम कवर कर देंगे आदा गंटे बाद चेक करेंगे आप देख सकते हैं बैटर एकदम से मिक्स हो रहा है बैनिला फ्लेबर साइड से उपर आ रहा है फिर से इसको कवर कर देंगे और आदा गंटा के लिए केक को बेक करके एक घंटा हो चुका है आप देख सकते हैं पतिले की उपर तक केक आ चुका है फिर भी बीच में से बैटर दिख रहा है तो फिर से 15-20 मिनिट तक इसको कवर कर लेंगे अभी एक घंटा 20 मिनिट हो चुका है तो केक को चेक करेंगे उपर से ये जिसे बेक हो चुका ही दिखाई दे रहा है तूद्पिक क्लीन निकल आया इसका मतलब केक हो चुका है तो रूम टेंपरेचर में आने तक इसको ठंडा करेंगे केक अभी रूम टेंपरेचर में आ चुका है तो पतिले से इसको निकल देंगे एक प्लेट में ले लेंगे कट करके चेक करेंगे अचली ओबन से ज़्यादा जो हम ग्यास में बेक करते हैं वो ज़्यादा परफेक्ट रहता है और बहुत ही स्पंजी रहता है चाकू एकदम आरम से इतना बड़ा केक के अंदर जा रहा है आप देख सकते हैं कितना सुन्दर दिख रहा है केक के अंदर और अच्छे से स्पंजी भी बनाए केक तो एक असन तरीके से अगर आपके पास ओटीजी भी आविलेवल नहीं हो आप ग्यास में इसको बेक कर सकते और यह जो नमक है यह वेस्ट भी जाता इसको आप ठंडा बने के पास दिवे में भरके बार बार युज़तर सकते मेरा नेक्स्ट रेसिपर इस दही एक सम्पोड सा दही हम घर में कैसे बनाए और अच्छे दली कैसे बनाए तो यह रेसिपर में नेक्स्ट बाण रिखे आऊँगी तो अगर मैंने चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर लीजी और वीडियो के नेजे जो लाइक का बटन ही इसको ज़रोग लेकिए